हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आपका magnet brains banking पर sbi po mains के लिए बैंकिंग की सीरीज में, जहां दोस्तों मैं आपको समझाऊंगा आज indian banking structure के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं, magnet brains banking जो एक नए रूप में आ रहा है और अपने नए टारगेट के साथ, जिसमें उसने टारगेट बनाया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के पीओ एग्जाम्स को। तो भैया आप अगर इसमें सिलेक्शन चाहते हैं तो रेगुलर बेसिस पर हमारी ये सीरीज जरूर देखें। दोस्तों ये जो आपके सामने दिख रहा है ये एक सरप्राइज है जिस पर लगातार काम चल रहा है और बहुत जल्दी आपके सामने अवेलेबल होगी ऐसी एक बुक। अगर बैंकिंग की बात करें तो इस तरह से जो है ये सारे टॉपिक्स होंगे आपके सामने, इस बुक में आपको पढ़ने को मिलेंगे और बहुत जल्दी मिलेंगे। आज हमारा जो टॉपिक है वो है banking awareness का indian banking structure, मतलब ये कितने टाइप के बैंक होते हैं, कौन-कौन से बैंक होते हैं, इस सबसे रिलेटेड प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो मैं आपको बताने जाऊंगा और उसके साथ साथ बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स भी मैं आपको समझाऊंगा, बहुत सारे बैंकों के बारे में भी आपको बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं एक एक करके। सबसे पहले पहला क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चन पूछा गया है एसबीआई के एग्जाम में, scheduled bank is one of that is listed in of RBI act 1934। मतलब यह कि अनुसूचित बैंक वह है जो आरबीआई अधिनियम 1934 के डैश में सूचीबद्ध है। आपके सामने ऑप्शन है first schedule, second schedule, third schedule, fourth schedule या फिर नन ऑफ these. तो दोस्तों आप सबको, अगर आप एसबीआई के एस्पिरेंट हैं तो ऑब्वियसली ये एबीसीडी वाला क्वेश्चन है, आपने कई बार पढ़ा होगा कि वो बैंक जो आरबीआई एक्ट 1934 की सेकंड शेड्यूल में लिस्टेड होते हैं वो शेड्यूल्ड बैंक कहलाते हैं। तो इसके हिसाब से आंसर कौन सा होना चाहिए आप खुद बताइए। <clears throat> Right answer will be first schedule, second schedule. तो जी हाँ, second schedule will be the right answer. ये जो आंसर है ये करेक्ट होगा। मतलब ये कि आरबीआई एक्ट 1934 है ना, आप ध्यान रखेंगे आरबीआई एक्ट 1934 की सेकंड शेड्यूल में, सेकंड शेड्यूल में जो बैंक लिस्टेड होते हैं उन्हें क्या बोला जाता है, शेड्यूल्ड बैंक बोला जाता है। ये आप याद रखेंगे। Is that clear? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। Name the micro finance company that become the first to start operation as a commercial bank. वो कौन सी माइक्रो फाइनेंस कंपनी है, वो कौन सी लघु वित्त कंपनी है जिसने कमर्शियल बैंक के रूप में काम करना शुरू किया और वो इस तरह से काम करने वाली पहली कंपनी बन गई जो पहले माइक्रो फाइनेंस थी, अब कमर्शियल बैंक बन चुकी है। ऑप्शन आपके सामने है, बताइए क्या पेटीएम है? क्या पेटीएम पहले माइक्रो फाइनेंस कंपनी था? वोडाफोन एम-पैसा, क्या ये पहले माइक्रो फाइनेंस कंपनी था? यस बैंक, क्या ये यस बैंक पहले माइक्रो फाइनेंस कंपनी था? बंधन बैंक, क्या ये पहले फाइनेंस माइक्रो फाइनेंस कंपनी था? कौन सा ऑप्शन है? तो आपको बता दूं दोस्तों, 2015 में स्टैब्लिश हुआ बंधन बैंक, जिसका हेड ऑफिस कोलकाता में है। ये पहले एक माइक्रो फाइनेंस कंपनी था जिसका नाम था Bandhan financial services private limited, है ना। तो ये जो बंधन फाइनेंशियल सर्विसेज था, ये बेसिकली अब जो है 2015 में के बाद से या 2015 से ये कमर्शियल बैंक के रूप में काम करने लगा है। मतलब अगर आपसे पूछा जाए कि वो कौन सी माइक्रो फाइनेंस कंपनी है जो कमर्शियल रूप, कमर्शियल बैंक के रूप में काम करने वाली पहली जो है वो माइक्रो फाइनेंस कंपनी बनी, तो आप बताएंगे बंधन बैंक। बंधन बैंक के रूप में जो है उसने काम करना शुरू कर दिया, Bandhan financial services private limited. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। हमारा जो अगला क्वेश्चन है, which of the following is true about non scheduled banks in India? Which of the following is true about non scheduled banks in India? मतलब ये कि इनमें से नॉन शेड्यूल्ड बैंक के बारे में क्या बात जो है वो सही है, है ना। आप ध्यान रखें, नॉन शेड्यूल्ड बैंक के बारे में क्या बात सही है, है ना। निम्नलिखित में से गैर अनुसूचित, हिंदी में बोलते हैं गैर अनुसूचित, क्या बोलते हैं? गैर अनुसूचित, है ना। तो गैर अनुसूचित बैंकों के बारे में क्या बात सही है ये आप देखें तो सबसे पहले a non scheduled bank does not have to maintain CRR with RBI. मतलब ये कि एक गैर अनुसूचित बैंक, अब गैर अनुसूचित बैंक को आरबीआई के साथ सीआरआर बनाए रखने की आवश्यकता नहीं होती। सबसे पहले आपको याद होगा कि सीआरआर मतलब होता है क्या? कैश रिजर्व रेशियो। क्लियर है? बैंकों के पास दिन भर में जो भी पैसा आता है, है ना, वो कहलाता है, एक दिन का पैसा मानेंगे तो वो कहलाता है वन डे एनडीटीएल। एनडीटीएल मतलब net demand and time liability, है ना। Net demand and time liability में क्या क्या आता है आप सब जानते हैं। Net demand and time liability में आता है current account, saving account, recurring account और फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट। मतलब इन चारों अकाउंट में एक दिन में जो भी पैसा आता है उसको बोलते हैं net demand and time liability, NDTL उसे बोला जाता है, है ना। क्योंकि डिमांड लाइबिलिटी ये है, जब कस्टमर डिमांड करे तब बैंक को ये कस्टमर को चुकानी पड़ती है, कस्टमर को देनी पड़ती है, तो ये डिमांड लाइबिलिटी। और टाइम लाइबिलिटी ये है, है ना। क्या है टाइम लाइबिलिटी? रिकरिंग अकाउंट और फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट। मतलब ये कि जब तक उसका टाइम नहीं हो जाता तब तक जो है बैंक इसे नहीं चुकाएगा, बैंक को इसे देने की जरूरत नहीं है, कस्टमर वापस नहीं मांग सकता समय से पहले, तो ये टाइम लाइबिलिटी कहलाती है। तो demand liability, time liability, time liability, इन दोनों को मिलाकर क्या बोला जाता है? Net demand and time liability जिसे बोला जाता है। और एक दिन में इन चारों अकाउंट में जो भी पैसा जमा होता है उसे बोला जाता है वन डे एनडीटीएल। मान लीजिए एक अकाउंट में वन डे एनडीटीएल जो है वो है, या एक बैंक में जो है वन डे एनडीटीएल है वो दस हजार रुपए, दस हजार रुपए दिन भर में जो है वो आया, एक दिन का एनडीटीएल अमाउंट ये चारों अकाउंट जो, जो भी होते हैं इनमें पैसा जमा हुआ इतना। अब इसका चार परसेंट, कितना परसेंट? चार परसेंट इन्हें हर दिन जो है वो किसके रूप में जमा करना पड़ेगा? तो आपको बता दूं इसका चार परसेंट इन्हें हर दिन जो है वो सीआरआर के रूप में जमा करना पड़ेगा। किसके रूप में जमा करना पड़ेगा? सीआरआर के रूप में। Is that clear? चलिए, तो अब ये होता है कैश रिजर्व रेशियो। अच्छा, only in the form of cash. ये किसके फॉर्म में होता है? कैश के फॉर्म में होता है। एक दिन में बैंकों में जो भी पैसा आता है उसे एक दिन का एनडीटीएल बोलते हैं, और उस एक दिन के एनडीटीएल का फोर परसेंट बैंक हर दिन कहां जमा करते हैं? आरबीआई के पास, इन दी आरबीआई, इन आरबीआई। तो आरबीआई में जो पैसा जमा करते हैं उसे बोलते हैं क्या? कैश रिजर्व रेशियो, जो कि अगर मान लीजिए चार परसेंट है तो हर दिन का पैसे का एनडीटीएल का चार परसेंट बैंक आरबीआई के पास जो है रिजर्व रखते हैं, उसे सीआरआर बोला जाता है। क्लियर है? तो ये सीआरआर जमा करने की जरूरत नहीं होती किसको? नॉन शेड्यूल्ड बैंक को। शेड्यूल्ड बैंक सारा ये काम करते हैं, शेड्यूल्ड बैंक सब जो है वो सीआरआर जमा करते हैं, उनको बाध्यता होती है आपको सीआरआर जमा करना पड़ेगा आरबीआई के पास। नॉन शेड्यूल्ड बैंक सीआरआर जमा नहीं करते, हालांकि ये उनके लिए नुकसान वाली बात है। <clears throat> उसके बाद दूसरा है also it can not lend money from RBI under LAF. LAF का फुल फॉर्म सबसे पहले आपको बता दूं, लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी होता है। एलएएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी, मतलब तरलता समन्वय सुविधा, है ना, मतलब जो है मार्केट में कैश फ्लो को कम ज्यादा करना। तो also it can not lend money from RBI under LAF, मतलब ये कि साथ ही यह एलएएफ के तहत आरबीआई से पैसा उधार नहीं दे सकता। अब यहां पर लिखा है उधार नहीं दे सकता, अरे भैया आरबीआई को उधार देते नहीं, आरबीआई से उधार लेते हैं। तो ये भी यहां पर जो है वो क्या हो गया, ये जो है वो गलत है, हालांकि ये जो है वो सही है। और आरबीआई अधिनियम 1934 के तहत तीसरी अनुसूची के तहत जो है नामित होने वाले बैंक गैर अनुसूचित बैंक कहलाते हैं। तो आपको बता दूं शेड्यूल्ड बैंक वो जरूर होते हैं जो सेकंड शेड्यूल में लिस्टेड होते हैं आरबीआई एक्ट 1934, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि जो आरबीआई एक्ट 1934 की थर्ड शेड्यूल में लिस्टेड हो वो जरूरी क्या, मतलब ऐसा है ही नहीं कि वो non scheduled bank, non scheduled bank की ऐसी कोई डेफिनेशन नहीं है कि भैया ये तीसरी अनुसूची वाला, ये पूरा रॉन्ग है। क्लियर है? तो मतलब ये भी गलत है, ये भी गलत है। अगर सही कुछ है तो वो ये सही है और वो क्या है ये, मतलब ये कि एक नॉन शेड्यूल्ड बैंक को does not have to maintain CRR with RBI. एक नॉन शेड्यूल्ड बैंक को आरबीआई के साथ सीआरआर जमा नहीं करना पड़ता, शेड्यूल्ड बैंक सीआरआर जमा करते हैं। शेड्यूल्ड बैंक कौन से होते हैं? जो आरबीआई एक्ट 1934 की सेकंड शेड्यूल में लिस्टेड होते हैं, और जो उसमें लिस्टेड नहीं होते वो नॉन शेड्यूल्ड बैंक होते हैं। क्लियर है? और जो नॉन शेड्यूल्ड बैंक हैं इनकी जो कैपिटल होती है ना, जमा पूंजी होती है जो इनका, इनके पास जो रिजर्व्ड कैपिटल होता है वो पांच लाख रुपए से कम होता है। मतलब बहुत छोटे लेवल के बैंक होते हैं ये नॉन शेड्यूल्ड बैंक, है ना, जिनमें लोकल एरिया बैंक्स भी आते हैं, कुछ अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स भी आते हैं, तो वो सब नॉन शेड्यूल्ड बैंक कहलाते हैं। और इनका जो है बाजार, सॉरी, जो इनके पास रिजर्व्ड पूंजी है वो कितनी होती है, पांच लाख रुपए से कम होती है। अब ध्यान रखेंगे, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, है ना, कि जो नॉन शेड्यूल्ड बैंक है इनकी रिजर्व्ड कैपिटल पांच लाख रुपए से कम होती है, है ना। और दूसरी बात ये कि ये जो है आरबीआई में सीआरआर जमा नहीं कर सकते, ठीक है। और तो इस हिसाब से कौन सा वाला कथन सत्य है, तो ये non scheduled bank does not have to maintain CRR with RBI. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब यहां पर मैंने बता दिया कि ये जो आंसर है वो कौन सा सही है, तो केवल वन, मतलब ओनली वन is true, बाकी सब जो है गलत है, मतलब ए ऑप्शन जो है इसमें करेक्ट है, आप याद रखेंगे। Which banks were set up with a view to develop the rural economy by providing credit for the purpose of development of agriculture, trade and commerce and industry. मतलब ये कि कृषि, व्यापार, वाणिज्य, उद्योग, कृषि, व्यापार, वाणिज्य और उद्योग, है ना। कृषि मतलब एग्रीकल्चर, व्यापार हो गया बिजनेस, वाणिज्य हो गया कॉमर्स, है ना, उसके बाद फिर उद्योग बोले तो इंडस्ट्रीज। इन सब के विकास के लिए ग्रामीण अर्थव्यवस्था को डेवलप करने के लिए, ग्रामीण बोले तो रूरल इकोनॉमी को डेवलप करने के लिए किस बैंक का एस्टेब्लिशमेंट हुआ या किन बैंक्स का एस्टेब्लिशमेंट, किस तरह के बैंकों का एस्टेब्लिशमेंट हुआ, तो आप खुद जानते हैं भैया, मैं आपको बता दूं कि 1975 में नरसिम्हा कमेटी की रिकमेंडेशन पर, किसकी कमेटी की रिकमेंडेशन पर? नरसिम्हा कमेटी की रिकमेंडेशन पर कौन से बैंक बने? आरआरबी, जिनका फुल फॉर्म ही है रीजनल रूरल बैंक। आरआरबी लिखना चाहिए मुझे, रीजनल रूरल बैंक, है ना। ये सेकेंड अक्टूबर 1975 को ये बना था पहला आरआरबी, फर्स्ट आरआरबी, पहला आरआरबी 2 अक्टूबर 1975 को। और नाम था उसका क्या, अभी नाम नहीं बताता हूं, है ना, वैसे तो आप समझ ही गए होंगे पर अभी भी नहीं बता रहा हूं नाम, है ना, थोड़ी देर बाद बताऊंगा। फिलहाल आप ध्यान रखें कि आपसे पूछा जाए कि ग्रामीण अर्थव्यवस्था को संभालने के लिए, तो भैया रीजनल रूरल बैंक, नाम ही है रीजनल मतलब एक क्षेत्र में रहने वाला, रूरल मतलब केवल ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मदद करने के लिए बनाया गया बैंक, तो रीजनल रूरल बैंक। तो यहां पर द राइट आंसर इज, मतलब कौन है जो गांव की अर्थव्यवस्था को विकसित करने के लिए बनाया गया है, तो रीजनल रूरल बैंक, मतलब ऑप्शन सी इज करेक्ट दोस्तों। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, मतलब ये कि इस तरह के क्वेश्चंस आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं क्योंकि previous year questions हैं ये, मतलब पहले भी जो है इस तरह के क्वेश्चन आ चुके हैं।
चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Which is the first regional rural bank in India? मतलब ये कि भारत का पहला रीजनल रूरल बैंक कौन सा है, मैं क्यों नहीं लिख रहा था, आप समझ गए होंगे। तो भैया ये है सौराष्ट्र ग्रामीण बैंक, प्रथमा ग्रामीण बैंक, पल्लवन ग्रामीण बैंक, है ना। और दूसरी बात ये आपका कौन सा हो गया, सप्तगिरी ग्रामीण बैंक और नन ऑफ these. तो आपको बता दूं, जैसे कि मैंने जो डेट लिखी थी सेकेंड अक्टूबर 1975 को मुरादाबाद में, कहां पर? मुरादाबाद यूपी में फर्स्ट आरआरबी खुला था, फर्स्ट आरआरबी खुला और उसका नाम क्या था? तो भैया जो फर्स्ट आरआरबी खुला उसका नाम था प्रथमा बैंक। कौन सा बैंक खुला? प्रथमा बैंक। आप ये याद रखेंगे, Prathama bank was the first RRB established in India in Moradabad UP. Clear है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अपने आप को टेस्ट करते जाइए, आप कितने तैयार हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तैयारी के लिए, बिल्कुल। और कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए अगर आप कुछ और भी जानना चाहते हैं इसके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। इसका आंसर जो है वो सही है, बी ऑप्शन सही है, है ना। प्रथमा बैंक हमारा पहला रीजनल रूरल बैंक था, पहला ग्रामीण बैंक था। अब बात करते हैं the headquarter of Bank of Maharashtra in Pune. Headquarter of Bank of Maharashtra in Pune. तो भैया याद रख लो, क्वेश्चन में ही जानकारी दे दी है क्वेश्चन वाले बाबू ने कि बैंक ऑफ महाराष्ट्र का हेड ऑफिस किधर पड़ता है? पुणे में पड़ता है। किधर पड़ता है? पुणे में, ध्यान रखिए। बैंक ऑफ महाराष्ट्र का हेड ऑफिस पुणे में। फिर वो पूछ रहे हैं where is the head office of Andhra Pradesh. Andhra Andhra Pradesh बोल रहा हूं, सॉरी बच्चों, आंध्र प्रदेश नहीं, आंध्रा बैंक। आंध्रा बैंक का हेडक्वार्टर किधर पड़ता है? तो आंध्रा बैंक का हेडक्वार्टर या तो आंध्र प्रदेश में हो सकता है या तेलंगाना में हो सकता है। तो भैया आपको बता दूं कि इधर पे जो है ये सब कर्नाटक वाले हैं, हिसाब किताब है यहां पर, लेकिन the right answer is Hyderabad. Bank of Maharashtra का हेड ऑफिस पुणे में है और आंध्रा बैंक का हेड ऑफिस किधर पड़ता है? हैदराबाद में पड़ता है, आपको याद रखना है। आंध्रा बैंक का हेड ऑफिस हैदराबाद, भले ही किसी जमाने में आंध्र प्रदेश एक हुआ करता था, पर अब हैदराबाद तेलंगाना में आता है। मतलब आंध्र प्रदेश का head of sorry Andhra bank का हेड ऑफिस किस स्टेट में है? आंध्र प्रदेश में कि तेलंगाना? तेलंगाना में, क्योंकि तेलंगाना में ही क्या है? हैदराबाद, और हैदराबाद जो है हेड ऑफिस है, ठीक है, आंध्रा बैंक का। चलिए next, Reserve Bank of India recently granted an in principle license to entities for setting up small finance bank. यहां पर रिसेंटली इसलिए क्योंकि उस समय ये क्वेश्चन पूछा गया था, है ना। बाकी मैं आपको बता दूं कि दो, यहां पर ये बोल रहे हैं भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हाल ही में लघु वित्त बैंक स्थापित करने के लिए कितनी संस्थाओं को एक सैद्धांतिक लाइसेंस दिया था, मतलब इन प्रिंसिपल लाइसेंस दिया था, है ना। तो किसको लाइसेंस दिया था भैया, कितनी संस्थाओं को लाइसेंस दिया था कि आप स्मॉल फाइनेंस बैंक बनाएं? तो सबसे पहले तो आपको बता दूं कि स्मॉल फाइनेंस बैंक, जिसे हिंदी में अपन क्या बोलते हैं, लघु वित्त बैंक, ये क्या होते हैं? तो आप ध्यान रखेंगे, bank which has been created और which has been established for small finance, मतलब ऐसे बैंक जो स्मॉल फाइनेंस के लिए, मतलब ये कि छोटे लोन देने के लिए बनाया गया या छोटी बैंकिंग करने के लिए बनाया गया, उन्हें स्मॉल फाइनेंस बैंक बोलते हैं। और स्मॉल फाइनेंस बैंक बनाए जाने के लिए आरबीआई ने पहली बार लाइसेंस कब दिए? तो आपको बता दूं 2014 में, 2014 में RBI granted licence, RBI given licence, given licence for किसको लाइसेंस दिया भैया? तो ध्यान रखेंगे SFB, small finance bank, small finance bank को 2014 में लाइसेंस दिया। लेकिन बात ये उठ रही है कि वो पूछ रहा है कितनी ऑर्गेनाइजेशन को लाइसेंस दिया, तो आप ध्यान रखेंगे 10 ऑर्गेनाइजेशंस को लाइसेंस दिया। So the correct answer is B, B will be the right answer, क्योंकि 10 संस्थाओं को स्मॉल फाइनेंस बैंक खोलने के लिए लाइसेंस दिया गया। हालांकि मैं आपको बता दूं कि अब जो है देश में इस समय वर्तमान में जब आप पढ़ रहे हैं, कब पढ़ रहे हैं आप? आप पढ़ रहे हैं अक्टूबर, है ना, तो अक्टूबर 2022 में जब आप पढ़ रहे हैं तो इस समय जो है वर्तमान में, वर्तमान में 12 एसएफबी हैं। कितने एसएफबी हैं? 12 एसएफबी हैं, आप याद रखेंगे। 12 स्मॉल फाइनेंस बैंक, 12 एसएफबीज हैं, है ना। अब आपसे एग्जाम में अभी जब आप एसबीआई का पेपर दोगे मेंस में, जब आपका प्री क्रैक होगा, मेंस का एग्जाम दोगे, मौका मिलेगा चौका लगाने का, तो आपसे पूछा जाएगा भैया बताओ ट्वेल्थ एफ एसएफबी कौन सा है, स्मॉल फाइनेंस बैंक ट्वेल्थ। तो आपको बता दूं 2021 में ही बना है 12वां स्मॉल फाइनेंस बैंक, जो सबसे नया स्मॉल फाइनेंस बैंक कहलाएगा, और वो है आपका twelfth Unity small finance bank, Unity small finance bank. Unity small finance bank का हेड ऑफिस किधर पड़ता है? तो भैया दिल्ली में, न्यू दिल्ली में, दिल्ली में इसका हेड ऑफिस है, मुख्यालय यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक का, ध्यान रखेंगे। तो सबसे नया स्मॉल फाइनेंस बैंक कौन सा है? Unity small finance bank. और कब जो है वो इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ? तो दोस्तों आपको बता दूं 2021 में, 2021 में इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ। किसका? यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक का, ये आप याद रखें। और ये क्या है? ये ट्वेल्थ एसएफबी है। क्या है ये हमारा? ट्वेल्थ एसएफबी है बोले तो ट्वेल्थ स्मॉल फाइनेंस बैंक है। इससे पहले ग्यारहवां कौन सा था तो बता दूं, शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक जो सहारनपुर यूपी में स्टैब्लिश हुआ था। कहां स्टैब्लिश हुआ था? सहारनपुर यूपी में। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा अगला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर। Urban cooperative banks are also called as, शहरी सहकारी बैंकों को कहा जाता है, यह भी कहा जाता है, क्या कहा जाता है? अब देखो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स है, है ना, तो क्या इन्हें शॉर्ट टर्म कोऑपरेटिव बैंक्स कहते हैं? डाउट है, क्लियर है। क्या इन्हें सेकेंडरी कोऑपरेटिव बैंक्स कहते हैं? डाउट है। क्या हमें, क्या हम इन्हें प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक्स कहते हैं? डाउट है। और क्या हम इन्हें लॉन्ग टर्म कोऑपरेटिव बोलते हैं? तो डाउट है भैया। अब देखो सिंपल सी बात है, यहां पर सीधा सा बात यह है कि यहां पर जो है लिखा है urban cooperative banks are also called as, मतलब अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स को और क्या कहा जाता है? तो भैया मैं आपको बता दूं कि यहां पर इन्हें कहा जाता है प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक। क्या बोला जाता है? ध्यान रखें, प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक बोला जाता है, है ना, ये आप याद रखेंगे। This is the answer. यानी प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक्स भी बोला जाता है। Urban cooperative banks are also called as, तो आप लिख देंगे प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक। ठीक है, चलिए अब इसके बाद फिर बात करते हैं। अगर कोऑपरेटिव बैंक्स की बात आई तो एक क्वेश्चन है जो मुझे लग रहा है कि एसबीआई के लेवल का है, आपसे पूछा जा सकता है कि भैया कोऑपरेटिव बैंक जो है वो किससे डिराइव हुए? कोऑपरेटिव सोसाइटी से, मतलब कि सहकारी समिति से। क्लियर है? और ये जो सहकारी समिति है, आपसे पूछा जा सकता है कि बताइए which was the first cooperative society या known cooperative society of India, Bharat में पहली कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है वो कौन सी स्थापित हुई? तो मित्रों आपको बताना है कि पहली कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है वो थी 1889 में स्टैब्लिश हुई, नाम था उसका अन्योन्य सहकारी मंडली, अन्योन्य सहकारी मंडली, अन्योन्य सहकारी मंडली। It was the first known cooperative society of India. ये भारत की पहली ज्ञात जो है वो सहकारी समिति थी, कोऑपरेटिव सोसाइटी थी, ये आपको याद रखना है, है ना। और ये कहां पर स्टैब्लिश हुई तो आप ध्यान रखेंगे वडोदरा गुजरात, वडोदरा गुजरात। वडोदरा गुजरात में ये स्टेब्लिश हुई थी। क्लियर, ये आपको याद रखना है। First cooperative society of India अन्योन्य सहकारी मंडी, पहली सहकारी समिति अठारह सौ नवासी में, है ना, और वडोदरा गुजरात में स्टेब्लिश हुई थी, ये आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, who insures banks in India, मतलब बैंकों का इंश्योरेंस कौन करता है? बैंकों में जो भी पैसा होता है, बैंकों की जो संपत्ति होती है, तो उसका इंश्योरेंस कौन करता है? Who insures bank in India. तो आपको बता दूं दोस्तों, जैसे कि ये नाम है, ये है भैया insurance regulatory development authority, IRDAI। तो ये जो एडा है इसका काम है बीमा कंपनियों को नियमित करना, है ना। बीमा कंपनियां जो हैं उनको जो है उनके लिए नियम बनाती है, ये नियामक है, बीमा कंपनी नियामक है, ये नियामक है, ठीक है। फिर उसके बाद बात करें तो ECGC, export credit guarantee corporation. ECGC का फुल फॉर्म क्या है? एक्सपोर्ट क्रेडिट गारंटी कॉर्पोरेशन, मतलब ये कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट में हेल्प करता है ये, है ना। अच्छा, उसके बाद फिर बात करते हैं, मतलब फाइनेंशियली हेल्प करता है। फिर उसके बाद DICGC और एग्जिम है, तो एग्जिम में भी यहां पर ये क्या हो गया, ये भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट में हेल्प करता है। बस अंतर इतना है कि अगर कोई नुकसान हो जाता है तो उसकी भरपाई कौन करता है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट में अगर कोई नुकसान होता है तो उसकी भरपाई करता है ECGC, है ना। तो कुल मिला के यहां पर कहीं भी इन तीनों में से तो नहीं लग रहा है कि भैया बैंकों का इंश्योरेंस कोई करता है, तो बैंकों का इंश्योरेंस कौन करता है, DICGC करता है, ध्यान रखिए। अगर किसी व्यक्ति के खाते में या अकाउंट में पांच लाख रुपए तक है, कितना, पांच लाख रुपए तक है, तो उसे कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये पांच लाख रुपए तक का पैसा जो है उसका सेफ है। अब आप बोलोगे क्यों सेफ है भैया पांच लाख रुपए तक का पैसा, क्यों सुरक्षित है पांच लाख रुपए तक का पैसा? तो भैया यहां पर ये जो है वो बेसिकली बीमा होता है बैंक का, बैंक के पैसे का। अगर कोई बैंक के साथ घटना होती है, आने वाले समय में बैंक डूबता है, तो जो बैंक के ग्राहक हैं वो कहेंगे कि भैया हमारा पैसा तो दो, पैसा तो हमें चाहिए। तो फिर उस केस में कितना पैसा है जो उनका सुरक्षित है, तो पांच लाख रुपए तक जो है उनका सुरक्षित है। अगर मान लीजिए किसी के अकाउंट में छह लाख रुपए थे तो उसे कितना मिल जाएगा, बैंक के डूबने के बाद भी पांच लाख रुपए से वापस मिल जाएगा। और किसी के अकाउंट में चार लाख थे तो उसे पूरा चार, ऐसा नहीं किसी के अकाउंट में एक लाख था तो उसे पांच ही मिलेगा, नहीं, जिसके अकाउंट में जितना था उसको उतना मिलेगा, लेकिन पांच से ज्यादा नहीं मिलेगा। लिमिट कितनी है, पांच लाख। किसी के अकाउंट में छह लाख थे, सात लाख थे, आठ लाख थे, उसे मिलेगा कितना, पांच लाख। हालांकि ये लिमिट के तहत देश के 99% अकाउंट होल्डर्स जो खाता धारक हैं वो कवर हो जाते हैं, क्योंकि निन्यानवे प्रतिशत लोग जो हमारे यहाँ हैं वो ऐसे हैं कि जिनका जो अकाउंट है उसमें पैसे पांच लाख रुपए से कम ही है। तो अगर पांच लाख रुपए से कम है पैसा निन्यानवे प्रतिशत लोगों के खाते में, तो उनका पैसा तो सुरक्षित है ना, सीधा सीधा। एक परसेंट लोग हैं इंडिया में जिनका पांच लाख से ऊपर का डिपॉजिट होता है। ओके, तो ध्यान रखेंगे DICGC deposit insurance credit guarantee corporation, ये बैंकों का बीमा करती है।
Okay, how many development banks are there in India? How many development banks? तो भैया आपको बता दूं सिंपल सिंपल सी बात कि there are six development banks in India, है ना। आप बात करेंगे आईडीबीआई, आप बात करेंगे SIDBI, Industrial Development Bank of India, Small Industrial Development Bank of India, फिर आप बात करेंगे Industrial Finance Corporation of India, बड़े लेवल पर इंडस्ट्रीज को, उद्योगों को लोन देने का काम करता है आईएफसीआई, ठीक है। फिर इसके बाद बात करेंगे एनएचबी, नेशनल हाउसिंग बैंक, ये भी डेवलपमेंट बैंक है। फिर इसके बाद बात करेंगे NABARD, N A B A R D, NABARD, ये एग्रीकल्चर डेवलपमेंट बैंक है, है ना, ये हाउसिंग बैंक है, हाउसिंग प्रोजेक्ट्स के लिए लोन देता है। और फिर इसके बाद एक बात करेंगे एग्जिम बैंक, ये एक्सपोर्ट इंपोर्ट के डेवलपमेंट के लिए काम करता है। तो कुल मिला के ये जो छह डेवलपमेंट बैंक है इस समय इंडिया में, कितने डेवलपमेंट बैंक है? सिक्स, ये आप याद रखेंगे। क्या क्या नाम बताया मैंने आपको? Industrial Development Bank of India, Small Industrial Development Bank of India, Industrial Finance Corporation of India, National Housing Bank, National Bank for Agriculture and Rural Development और एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक, है ना। ये जो है सारे, ये क्या है? डेवलपमेंट बैंक है, विकास बैंक है, जो किसी विशेष पर्पस या विकास के लिए काम करते हैं। Okay, next, which bank is outside the purview of the Banking Regulation Act 1949? मतलब ये कि कौन सा बैंक बैंकिंग विनियमन अधिनियम 1949 के दायरे से बाहर, परव्यू के बाहर आता है, कि मतलब 19 बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के दायरे में नहीं आता। इसके दायरे में कौन सा बैंक नहीं आता? तो प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक्स है, क्या इसके दायरे में नहीं आएंगे? प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी इसके दायरे में नहीं आएगी, सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स इसके दायरे में नहीं आएंगे, स्टेट कोऑपरेटिव बैंक कौन सा है जो इसके दायरे से बाहर, इसके दायरे में नहीं है? तो देखो सबसे पहले इस, इसको समझ लो आप, ये क्या है, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट है क्या, है ना। या इंग्लिश की अगर बात करें तो भाई इंग्लिश में ये लिखा हुआ है, है ना, ये बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट जो है वो क्या है वो समझ लीजिए। दोस्तों बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के बारे में सीधी सीधी बात कहूं तो ये है इंडियन या इंडिया में बैंकिंग का, का संविधान। क्लियर है? आपसे कोई पूछे कि इंडिया में बैंकिंग का संविधान क्या है, मतलब बैंक किस हिसाब से चलते हैं, तो आप बता देंगे भैया बैंकिंग का संविधान है वो है banking regulation act, banking regulation act भाई साहब।
बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट ये जो है वो बेसिकली क्या है, तो ये जो है वो क्या है, संविधान है। मतलब भारत में बैंकों को इस नियम या इस कानून के हिसाब से चलाया जाता है। जैसे हमारे देश का संविधान है जो कि बनाया गया था भीमराव बाबा साहेब अंबेडकर के द्वारा, प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, ऐसे ही बैंकिंग का संविधान कौन सा है, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949। तो अब इसमें कौन से बैंक नहीं आते, तो सिंपल सी बात है, हर बैंक अगर वो बैंक कहलाना चाहता है या हर ऑर्गेनाइजेशन जो बैंक कहलाती है वो इसमें रजिस्टर्ड होती है। सिंपल सी बात है, बैंक कहलाने के लिए किस कानून में रजिस्टर्ड होना जरूरी है, तो इसमें रजिस्टर्ड होना जरूरी है, ध्यान रखिए। तो अगर इसमें रजिस्टर्ड नहीं है तो फिर वो बैंक नहीं है। तो आप देख लो यहां पर ये बैंक है, central cooperative bank, state cooperative bank, ये भी बैंक है, प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक ये भी बैंक है, लेकिन ये क्या है, प्राइमरी एग्रीकल्चर कोऑपरेटिव सोसाइटी, इसका अलग एक्ट होता है, ये नहीं है। तो the right answer is B, primary agriculture cooperative society जो है वो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के दायरे में नहीं आती है ना। चलिए इस शानदार क्वेश्चन के बाद आगे बढ़ते हैं। DCCS and STCBs are regulated by which, मतलब dash and supervised by dash. देखिए सिंपल सी बात है, डीसीसीबी क्या होता है, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक, और एसटी, ये एसटीसीबी क्या होता है, स्टेट कोऑपरेटिव बैंक। आपको बता दूं जो कोऑपरेटिव बैंक्स हैं उनमें बेसिकली अगर हम लोन्स की बात की जाए है ना, तो ऐसे होता है, लोन्स की बात नहीं, मतलब उसमें बेसिकली अगर बैंकों की बात की जाए, कोऑपरेटिव बैंक्स का स्ट्रक्चर की बात की जाए, तो सबसे ऊपर होता है एससीबी, बोले तो स्टेट कोऑपरेटिव बैंक, उससे नीचे काम करते हैं DCCB, district central cooperative bank, हर जिले में एक, जिले में एक। फिर इसके बाद एससीबी बोले तो स्टेट कोऑपरेटिव बैंक, राज्य में एक, राज्य में एक, ठीक है। तो ये एससीबी और ये DCCB, SCB state cooperative bank, DCC district district central cooperative bank, मतलब केंद्र में एक, केंद्रीय जिला सहकारी बैंक भी बोलते हैं, राज्य सहकारी बैंक, केंद्रीय जिला सहकारी बैंक, और एक होता है पीसीबी प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक और पीसीसी प्राइमरी कोऑपरेटिव, पीसीएस बोलना चाहिए मुझे, प्राइमरी कोऑपरेटिव सोसाइटी। तो बेसिकली तीन लेवल पर काम करते हैं ये, state cooperative bank, district central cooperative bank और प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक, जो जिले में बहुत सारे होते हैं, जिले में कई, है ना, जिले में बहुत सारे होते हैं। तो भैया ये जो है बेसिकली इनका स्ट्रक्चर है। अब वो पूछ क्या रहा है कि बताइए कि इनको रेगुलेट कौन करता है, है ना, और जो है बेसिकली सुपरवाइज कौन करता है, कामकाज कौन देखता है। तो देखो सिंपल सी बात है, मैं आपको बता दूं, Regulated by RBI and supervised by NABARD. Clear है? तो राइट आंसर is C. C जो है वो इसका करेक्ट आंसर है, आप याद रखेंगे, है ना। जो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक है और स्टेट कोऑपरेटिव बैंक है, इनको रेगुलेट करता है आरबीआई। और दूसरी बात यह कि उनको जो है बेसिकली सुपरवाइज, मतलब उनका पर्यवेक्षण कौन करता है, कामकाज का आकलन कौन करता है, तो वो नाबार्ड करता है, ये आप ध्यान रखेंगे। तो ये आरबीआई और नाबार्ड जो है इसका करेक्ट आंसर हो गया। ये हो गया ऑप्शन नंबर आपका सॉरी सी और ये ट्वेल्व। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The SBI merged entity will have an asset base of, मतलब एसबीआई जो है बेसिकली अब मर्ज्ड एंटिटी बन गई। क्यों? क्योंकि एसबीआई में अब कौन कौन मर्ज हो चुके हैं, तो भैया एसबीआई में आप देखो एसोसिएट बैंक्स मर्ज हो गए, पांच एसोसिएट बैंक्स थे जो मर्ज हो चुके हैं, क्लियर है। उसके बाद भारतीय महिला बैंक भी जो है इसमें मर्ज हो गया, बीएमबी भारतीय महिला बैंक भी मर्ज हो गया। तो ऐसे करके जो है एसबीआई में एक बड़ी संस्था बन चुका है। तो जो मर्ज होने के बाद एसबीआई जो बनके तैयार हुआ, एक अकेला एसबीआई, अब ये कितनी परिसंपत्ति का मालिक होगा, कितनी परिसंपत्ति होगी, कितने एसेट्स होंगे, एसेट बेस कितना है, है ना। तो ये तो भैया फैक्ट्स हो गया। तो भैया मैं आपको बता देता हूं, ये आपको याद रखना है कि मर्जर के बाद जो है एसबीआई जो बचा वो एसबीआई 37 ट्रिलियन जो है इसका क्या है बेसिकली थर्टी सेवन ट्रिलियन रुपीस जो है वो इसका क्या है, एसेट है, एसेट बेस है। मतलब ये कि लगभग सैंतीस लाख करोड़ रुपए का जो है इसका बेस है, ये आप याद रखेंगे। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बारे में। तो आप जानते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कब स्टेब्लिश हुआ था? State bank of India establish हुआ था फर्स्ट जुलाई 1955। फिर आपसे पूछा जाए कि भैया एसबीआई किस कमेटी की सिफारिश पर शुरू हुआ था, तो एसबीआई की कमेटी कौन सी थी, जल्दी बताओ फटाफट, कौन सी? गोरेवाला कमेटी, गोरेवाला कमेटी। क्लियर है? ओके, है ना। और बाकी आपको ये तो पता ही है कि एसबीआई किन किन से मिलकर बना है। हाँ, तो एसबीआई जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में, हिस्ट्री वाले वीडियो में याद कराया था, ये इंपीरियल बैंक से मिलकर बना है, इंपीरियल, है ना। और इंपीरियल बैंक जो है वो कब बना था, तो इंपीरियल बैंक बना था 1921 में। अब ये इंपीरियल बैंक किससे बना है, तो bank of Bengal, bank of Bombay बॉम्बे और बैंक ऑफ मद्रास, है ना। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था ना इंडियन बैंकिंग हिस्ट्री में, ये सब मैंने बताया था। Bank of Bengal, bank of Bombay, bank of Madras, इन सबसे मिलकर बना 1921 में इंपीरियल बैंक, और इंपीरियल बैंक को बदलकर 1955 में कर दिया गया SBI, State Bank of India. Associate banks भी जो है अब उसमें मर्ज हो चुके हैं, जो उसके सहायक बैंक कहलाते थे पहले, State Bank of Bikaner and Jaipur, State Bank of Patiala, State Bank of Travancore, State Bank of Hyderabad, State Bank of Mysore, ये सब जो है वो मर्ज हो चुके हैं एसबीआई में ही। और दूसरी बात कि भारतीय महिला बैंक भी इसमें मर्ज हो गया, और मर्जर के बाद जो है एसबीआई की जो पूंजी है, एसेट है, ये कह ले, है ना, परिसंपत्ति है, वो कितनी है, 37 ट्रिलियन, है ना, 37 लाख करोड़ रुपए। चलिए आगे बढ़ते हैं, next question. No primary urban cooperative bank can commence or carry on banking business if the real or exchangeable value of its paid up capital and reserves is less than। मतलब ये कि कोई भी प्राथमिक शहरी सहकारी बैंक बैंकिंग व्यवसाय शुरू या चालू नहीं कर सकता यदि उसकी चुकता पूंजी या भंडार का वास्तविक या विनिमय योग्य मूल्य जो है, मतलब एक्सचेंजेबल वैल्यू या पेड अप कैपिटल उसके पास जो है वो अगर एक लाख रुपए से कम है। किससे कम है? एक लाख, ध्यान रखेंगे, है ना। कोई भी प्राइमरी अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है, उसकी पूंजी अगर एक लाख रुपए से कम है तो वो अपने बैंकिंग ऑपरेशंस नहीं चला सकता, ये आप याद रखेंगे। Is that clear, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, among the following the correct share of central state and sponsor bank in RRBs. जैसे आप जानते हैं कि जो रीजनल रूरल बैंक होते हैं, जिन्हें हिंदी में बोलते हैं, हम क्या बोलते हैं रीजनल रूरल बैंकों को? रीजनल रूरल बैंकों को बोलते हैं क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। क्या बोलते हैं? क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। तो भैया ये जो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक है, ये क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों में हिस्सेदारी, शेयर होल्डिंग तीन होती है, है ना। एक होती है सेंट्रल गवर्नमेंट की, एक होती है स्टेट गवर्नमेंट की, और एक होती है स्पॉन्सर्ड बैंक की। स्पॉन्सर्ड बैंक मतलब प्रायोजक बैंक। तो केंद्र सरकार, राज्य सरकार, है ना। मैं हिंदी में अगर लिखूं तो भैया केंद्र और राज्य और प्रायोजक, इनकी हिस्सेदारी कितनी कितनी होती है प्रायोजक बैंक की? तो आपको बता देता हूं, सेंट्रल गवर्नमेंट की होती है 50%, स्टेट गवर्नमेंट की कितनी होती है 15%, और स्पॉन्सर्ड बैंक की होती है 35%। कोई भी एक नेशनलाइज बैंक, बड़ा बैंक है जो स्पॉन्सर होता है किसी भी रीजनल रूरल बैंक का, इनकी मतलब एक आरआरबी में इनकी हिस्सेदारी इस तरह से होती है। तो अब आप बताइए, यहां पर लिखा हुआ है सेंटर, स्टेट और स्पॉन्सर बैंक, सेंटर, स्टेट और स्पॉन्सर बैंक 50, 15 और 35। देखो कहीं लिखा है क्या? तो देखो सिंपल सी बात है, 50 एक ही जगह शुरू हो रहा है यहां से, 50, 15 और 35।
So D is the right answer. D जो है वो करेक्ट आंसर है, आपको याद रखना है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। Which of the following apex body regulate the RRBs? मतलब ये कि इनमें से कौन सी जो बॉडी है वो आरआरबीज को रेगुलेट करती है। अब आरआरबीज को रेगुलेट कौन करता है भैया? तो सिंपल सी बात है, आप ध्यान रखेंगे आरआरबीज आर रेगुलेटेड बाय नाबार्ड। कौन रेगुलेट करता है आरआरबी को? नाबार्ड जो है रेगुलेट करता है, ये आप ध्यान रखेंगे। क्लियर है? National Bank for Agriculture and Rural Development जो है वो आरआरबी रीजनल रूरल बैंक्स को रेगुलेट करता है। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं। अगला, what is the full form of NBFC? NBFC बोले तो non banking financial companies. Non banking financial companies का फुल फॉर्म क्या है? तो भैया मैंने खुद ही आंसर दे दिया भैया <laughs> क्या बात है। चलिए ठीक है, what is the full form of NBFC? ज्यादा एक्साइटमेंट है मुझे शायद sbi po का ये कह सकते हैं। तो दोस्तों आपके सामने ये इंफॉर्मेशन है, क्वेश्चन से आने से पहले ही आंसर आपके सामने आ गया। What is the full form of NBFC? तो एनबीएफसी का फुल फॉर्म देखिए, कंपटीशन नहीं है, है ना, और फॉरेन कंपनी नहीं है, और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन नहीं है, ये है नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी। आप याद रखेंगे नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी ये है। क्लियर है? ओके, तो दोस्तों एनबीएफसी का full form non banking financial company, C option correct है, राइट है। आगे बात करते हैं, Cooperative Society Act was enacted in which year? जो कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट है वो कब आया? तो जैसे कि मैंने आपको बताया था, भारत की पहली कोऑपरेटिव सोसाइटी जो जानी जाती थी या जानी जाती है वो है अन्योन्य सहकारी मंडली। कौन सी है? अन्योन्य सहकारी मंडली। अब वो तो आई थी 1889 में, लेकिन उसके आने के कई सालों बाद कोऑपरेटिव सोसाइटीज के लिए कानून बना था, एक्ट पास हुआ था। तो वो एक्ट है इंडियन कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट 1912। कौन सा एक्ट है? भारतीय सहकारी समिति अधिनियम 1912, ये आप याद रखेंगे, Indian cooperative society act 1912। Done. चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ। Which of the following bank has been merged with SBI? इनमें से कौन सा बैंक है जो एसबीआई के साथ मर्ज हुआ है? मुझे लगता है कि पहले थोड़ी देर पहले अगर आप वीडियो में अलर्ट थे, अटेंटिव थे, तो आपके लिए आंसर देना ज्यादा आसान हो जाएगा। इनमें से कौन सा बैंक है जो एसबीआई में मर्ज हुआ है? Vijaya bank, तो भैया बैंक ऑफ बड़ौदा में चला गया, सिंडिकेट बैंक तो केनरा बैंक में चला गया, clear. Allahabad bank Indian bank में चला गया, ओरिएंटल बैंक पीएनबी में गया है, है ना। विजया बैंक कहां गया, याद रखना भैया, विजया बैंक चला गया बैंक ऑफ बड़ौदा में, बॉब। उसके बाद सिंडिकेट बैंक जो है कहां चला गया, तो आप बताएंगे कैनरा, किधर गया, कैनरा। फिर इलाहाबाद बैंक किधर गया, तो इलाहाबाद बैंक आप बता देंगे इंडियन बैंक, इंडियन बैंक। फिर आपसे पूछेंगे ओरिएंटल बैंक कहां मर्ज हुआ है, तो ओरिएंटल बैंक जो है वो मर्ज हुआ पीएनबी में, पीएनबी में मर्ज हुआ है। फिर आपसे पूछा जाएगा कि भैया भारतीय महिला बैंक कहां मर्ज हुआ है, तो इसका आंसर है भैया, इसका आंसर है नन अदर देन एसबीआई, है ना। आप तो जानते ही हैं भारतीय महिला बैंक जो है वो एसबीआई में मर्ज हुआ है। इस तरह से कुछ चिन्ह है, हालांकि काफी घटिया चिन्ह बनाया मैंने एसबीआई का, ऐसे कुछ बनता है ये एसबीआई, क्लियर है। तो भारतीय महिला बैंक जो है इसमें मर्ज हुआ है, आप याद रखेंगे, ठीक है, ओके। तो भैया ये हमारे इस वीडियो का जो है अंतिम क्वेश्चन है, लेकिन आपको बता दूं कि इसके बाद भी जो है हम और क्वेश्चन जारी रखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अभी फिलहाल आप देख लीजिए पहला question, with whom does the ownership of public sector bank rest, मतलब ये कि सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों का स्वामित्व किसके पास होता है। तो क्या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास होता है, jointly with government of India and share holders from the public, मतलब ये कि भारत सरकार के संयुक्त रूप से और जनता के शेयर धारक के रूप में, या फिर jointly with government of India and State Bank of India, jointly government of India and Reserve Bank of India, या jointly with government of India and share holders from the public. नहीं भैया, सरकारी बैंकों का स्वामित्व किसके पास होता है, भारत सरकार के पास होता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास होता है। स्वामित्व तब प्राप्त हो जाता है जब किसी प्राइवेट बैंक में अगर भारत सरकार की हिस्सेदारी 50% से ज्यादा है। क्लियर है, 50% से ज्यादा शेयर्स हैं अगर, तो सिंपल सी बात है गवर्नमेंट मालिक कहलाती है। क्लियर है, तो पूरा 100% शेयर्स खरीदने की जरूरत नहीं है। अगर 50% से ज्यादा शेयर्स गवर्नमेंट के पास है किसी बैंक में तो वो क्या कहलाएगा, पब्लिक सेक्टर बैंक, वो सरकारी बैंक कहलाएगा, आपको याद रखना है। क्लियर है, चलिए ओके। तो दोस्तों ये था हमारा, वैसे पब्लिक सेक्टर बैंक्स की बात हुई थी तो मैंने आपको बताया था कि टोटल इंडिया में अभी कितने पब्लिक सेक्टर बैंक है, 12 पब्लिक सेक्टर बैंक है, 12 पब्लिक सेक्टर बैंक है, ये आपको याद रखना है। चलिए आगे, आपको कह दूं कि ये जो वीडियो आप लेकर आए हैं हमारे लिए, ये बेसिकली आप ये कह सकते हैं कि हम जो है इस वीडियो को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का एग्जाम जो है वो हम टारगेट कर रहे हैं। मतलब ये कि आपका पीओ का जो एग्जाम है उसको क्लियर कराने की हम पूरी मंशा रखते हैं। आज जो आपने indian banking structure के क्वेश्चंस जो है वो सॉल्व किए या देखे, indian banking structure का भी पार्ट टू का वीडियो भी आने वाला है, जिसके लिए आपको वेट नहीं करना पड़ेगा। इसके तुरंत बाद ये वो वीडियो आ जाएगा, अगले ही दिन ये नेक्स्ट वीडियो जो है आपको देखने को मिल जाएगा। तो हमारे साथ बने रहिए हमारे हंड्रेड परसेंट क्वालिटी एजुकेशन और फ्री एजुकेशन के इस महाकुंभ में एसबीआई की आहुति जारी है इस बार भाई साहब, मतलब ये कि state bank of India PO को हम लोग टारगेट कर रहे हैं। तो दोस्तों हमारे साथ बने रहिए, हर वीडियो में लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए magnet brains banking को। Thank you everyone, जय हिंद।